हेलो फ्रेंड्स तो आप लोग कैसे हो? उम्मीद करती हूँ अच्छे से होंगे। तो दोस्तों, बहुत कड़ाके की ठंडी है। बस इसी ठंडी के लिए मैं आप लोग के लिए एक ऐसी यूनिक और रेसिपी लेके आई हूँ, जिसे आप पाँच मिनट में बना सकते हो। ना कुछ आपको भूनने की झंझट है, कुछ भी ना बेलने की झंझट है, बस पाँच मिनट में बन के रेडी हो जाती है और पूरे परिवार आप इसको अच्छे से इंजॉय कर सकते हो। बहुत ही ज़बरदस्त और टेस्टी है दोस्तों। तो चलिए फटाफट से हम ये बनाते हैं। तो एक गमला ले लिया है और यहाँ पे आप देख सकते हो ये मैदा है। एक कटोरी लगभग मैंने यहाँ पे मैदा ले लिया है दोस्तों। तो जब आप मैदा लोगे तो उसको छन्नी से, छकनी जो होती है उससे आप अच्छी तरह से चाल लीजिएगा। तो अब हम इसमें सबसे पहले अजवाइन डालेंगे। तो एक स्पून करीब मैंने अजवाइन ले लिया है हाथों से क्रश करके। हाफ़ स्पून करीब मैंने मंगरेल ले लिया है। मंगरेल थोड़ा ही लीजिएगा, नहीं तो फिर तीता हो जाएगा। इसका जो फ्लेवर होता है थोड़ा कड़वा टाइप का होता है। तो दोस्तों अब हम इसमें हाफ़ स्पून करीब नमक ले लेंगे दोस्तों। अब साथ ही साथ इसमें एक स्पून करीब हम ऑयल डाल देंगे दोस्तों, ज़्यादा नहीं देना है, बस एक स्पून करीब इसमें ऑयल डालना है। अब हाथों से इसको अच्छी तरह से मसलना है, मोइन करना है दोस्तों। देखिए इस चम्मच से एक चम्मच मैंने इसमें ऑयल डाला है। इसको दोनों हाथों से अच्छी तरह से मिलाना है। इसमें मिलाना इसको बहुत ज़रूरी रहेगा, तभी आपकी ये रेसिपी खस्ता होगी, अनअदरवाइज़ अच्छा नहीं बनेगा ये रेसिपी। तो दोस्तों दोनों हाथों से ऐसे करके, हथेलियों से ऐसे ऐसे करके रगड़ना है इसको, एकदम अच्छी तरह से मसलना है, तभी ये हमारी बहुत अंदर तक क्रिस्पी बनेगी ये रेसिपी, बहुत ही खस्ता बनेगा दोस्तों। तो बार बार आप इसी ट्रिक से ये रेसिपी बनाओगे और चाय की, ठंडी की चाय के साथ चुस्कियाँ मार के ये रेसिपी बार बार बनाने का मन करेगा और लुत्फ़ उठाओगे दोस्तों। तो इसको करीब पाँच मिनट के लिए हमें अच्छे से मोइन करना है। मोइन करना बहुत ज़रूरी है। इस ट्रिक से आप इसको अच्छी तरह से दोनों हाथों की हथेलियों से मोइन कीजिएगा दोस्तों, बहुत ही खस्ता बनेगा। तो दोस्तों लगभग पाँच मिनट तक इसको मैंने अच्छी तरह से मिलाया है, मोइन किया है। ये देखिए इस तरह से जब हम किसी भी चीज़ को मोइन करने के बाद, मिलाने के बाद जब हाथ में लेते हैं और ऐसे मुट्ठी बांधते हैं तो ये देखिए लड्डू सा बन जाता है। ये इस बात का साइन है कि जो भी हम रेसिपी बना रहे हैं वो बहुत खस्ता और क्रिस्पी बनने वाला है दोस्तों। ये देखिए किसी भी चीज़ को अगर हम कोई चीज़ खस्ता और क्रिस्पी बनाते हैं तो उसका बेसिक पॉइंट ये रहता है कि आप उसे बहुत ही मोइन करें, अच्छी तरह से मोइन करें, अच्छी तरह से मिलाएं। तो इसको मिलाने से एक तो ये हो गया सारी सामग्री इसमें अच्छी तरह से मिल गई है, ये अच्छी तरह से मिल गया है। अब हम इसमें एकाएक पानी नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे। ना तो ज़्यादा ये टाइट डो रखना है और ना ज़्यादा सॉफ्ट बनाना है। जैसा आटा हम गूँथते हैं उसी तरह से लगभग बनाना है, लेकिन उससे अगर थोड़ा सा टाइट रहेगा तो चलेगा दोस्तों। तो इसको थोड़ा-थोड़ा करके पानी देके हम इसको डो फॉर्म में ले आते हैं दोस्तों।
तो दोस्तों देखिए, ज़्यादा पानी की आवश्यकता नहीं हुई और ये एकदम ऐसा डो बन के रेडी हो गया। दोनों हाथों से इसको मैंने अच्छी तरह से, अच्छी तरह से मसल मसल के डो बना लिया है। ये देखिए, ना तो ज़्यादा ये टाइट है और ना ज़्यादा ये सॉफ्ट है, ऐसा बन के रेडी हो गया है। तो दोस्तों, अब लगभग मैंने एक चम्मच करीब ऑयल और ले लिया है और इस पर लगा दे रही हूँ और इसको अच्छे से थोड़ा सा खींच खींच के इसको हम ऐसे करके अच्छी तरह से थोड़ा चिकना कर लेंगे, तब ये रेसिपी बहुत ही खस्ता होगी और खाने में आनंद आ जाएगा दोस्तों। तो इसको दोनों हाथों से ऐसे करके लंबा लंबा करके ऐसे खींच खींच के हम इसको अच्छी तरह से चिकना करेंगे दोस्तों। जितना ये चिकना होगा उतना ये क्रिस्पी बनेगा दोस्तों। एक बार आप इस ट्रिक से इस रेसिपी को ज़रूर बनाइएगा, क्योंकि इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता है और इसमें बेलने की भी आवश्यकता नहीं है और ना कोई मसाला वगैरह सब भूनने की, बस इंस्टेंट है, जल्दी बन के रेडी हो जाता है और खाने में तो मत पूछिए दोस्तों, लाजवाब है ये। तो वीडियो अच्छा लग जाएगा तो शुरू से लेकर लास्ट तक इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, बीच में देख के स्किप मत कीजिएगा। और वीडियो अच्छी लग जाए तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। हो सके तो फेसबुक पे भी मेरे चैनल को Sarita Sarita Rajeshwari food Priya art को फॉलो कर लीजिएगा और यूट्यूब में भी मेरे channel Rajeshwari food Priya art को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो बस दोस्तों, ये देखिए अच्छी तरह से हमने इसको मसल लिया है, खींच खींच के रगड़ लिया है। बस इसको अब हम साइड रख देते हैं, इसकी स्टफिंग तैयारी करते हैं। तो आलू को हमने कद्दूकस से ग्रेट कर लिया है। देखिए एक भी लम्स नहीं है, इसीलिए कद्दूकस से क्रश किया था। तो दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे मूंगफली है और यहाँ पे हरी हरी मटर है। हरी हरी मटर अभी ताज़ी ताज़ी आती है, मीठी मीठी, बहुत प्यारी लगती है। मैं तो जब छिलती हूँ तो एक दो ऐसे ही खा जाती हूँ, बहुत हेल्दी होती है, हरा भरा है, शरीर को भी हरा भरा कर देता है। साथ ही मूंगफली है, इन दोनों को अच्छे से भून लिया है। और यहाँ पे हरी मिर्ची है, हरी मिर्ची लगभग 10 से 12 है, बहुत बारीक चॉप्ड कर लिया है। यहाँ पे दो इंच अदरक है, उसको कद्दूकस से घिस लिया है। तो सारे को हम इसमें डाल देते हैं दोस्तों। साथ ही साथ आप भी इस ठंडी में इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, वाह वाही लूटिएगा, गेस्ट आए उनसे भी और अपने फैमिली वालों से दोस्तों। तो दोस्तों इसमें हम फ्लेवर ऐड करते हैं। तो सबसे पहले वन फोर्थ करीब हम इसमें टर्मरिक पाउडर डालेंगे। उसके बाद हम साबुत धनिया डालेंगे। जो साबुत धनिया आती है दोस्तों, एक चम्मच करीब वो भी डाल दिया है मैंने। हम इसमें साबुत एक चम्मच करीब जीरा डालेंगे। अब हम इसमें वन फोर्थ करीब, क्योंकि हरी मिर्ची जो थी तीखी वाली, वो तीखी मिर्ची थी तो मैंने उसको 10 से 12 डाला है, इसीलिए वन फोर्थ करीब मैं इसमें रेड चिली पाउडर डाल रही हूँ। अब हम इसमें एक चम्मच करीब धनिया पाउडर डालेंगे दोस्तों। तीखा स्पाइसनेस आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कीजिएगा, बच्चों के लिए बना रहे हैं तो थोड़ा सा स्पाइसी कम कीजिएगा। साथ ही साथ अब हम इसमें दरदरा ब्लैक पेपर दे रहे हैं, ये घर का ही है, इसका टेस्ट इसमें बहुत ही अच्छा आएगा। अब वन फोर्थ करीब हम इसमें गरम मसाला डाल रहे हैं, टेस्ट अकॉर्डिंग नमक डाल रहे हैं। नमक हमने डो में भी दिया है तो ध्यान से आप नमक डालिएगा, ज़्यादा सॉल्टी ना हो जाए। अब हम इसमें डेढ़ स्पून करीब, आप देख सकते हो दोस्तों फ्लेवर बहुत चटपटा आएगा। लेमन का रस है, इसको आप ज़रूर डालिएगा, इससे बहुत ही टेस्ट अच्छा आने वाला है दोस्तों। अब इस सभी को हम मिला लेंगे हाथों से। तो यहाँ पे कोरिएंडर लीव है, हरी हरी धनिया पत्ता, तो इसको भी हम इसमें डाल देते हैं दोस्तों। अब इन सबको अच्छी तरह से हम हाथों की सहायता से ही मिलाएंगे, क्योंकि चम्मच से अच्छी तरह से नहीं होगा दोस्तों। तो इसको हम आपस में मिला लेते हैं। देखिए ऐसे करके लोई काट ली है बराबर साइज की, ना ज़्यादा मोटा है ना ज़्यादा पतला, मीडियम लिया है। मैंने अपने साबुनदानी खिलबट्टी के अनुसार ही लोई काटा है। अगर आपका साबुनदानी बड़ा रहेगा या छोटा रहेगा उस अकॉर्डिंग आप ये कीजिएगा, काटिएगा लोई। तो अब बस कुछ करना नहीं है, इसको ऐसे करके साबुन की खिलबट्टी से एकदम यूनिक और न्यू रेसिपी है दोस्तों। आपने कभी नहीं सोचा होगा कि साबुन की खिलबट्टी से भी कोई रेसिपी बन सकती है और कोई डिज़ाइन आ सकता है दोस्तों। तो बस इसको करके हाथों से हल्का हल्का फैलाना है, बेलने की आवश्यकता नहीं है दोस्तों। बस देखिए आप देख रहे होंगे वीडियो में ऐसे करके थोड़ा सा मेहनत तो लगेगा दोस्तों, लेकिन इतना परफेक्ट डिज़ाइन आएगा दोस्तों कि आप सोच भी नहीं पाओगे। तो दोस्तों ये देखिए इतना ही चाहिए, क्योंकि ज़्यादा पतला हो जाएगा ना तो फिर ये फूट जाएगा। इसको थोड़ा सा ये जो हमारा इसको रोटी बोलते हैं, थोड़ा मोटा ही रहना चाहिए। ये देखिए पीछे मैं आपको उल्टा के दिखा देती हूँ। ये देखिए दोस्तों क्या मस्त डिज़ाइन आया है ना दोस्तों। ये देखिए, तो आपने कभी सोचा भी होगा कि साबुन की खिलबट्टी से भी हम कोई रेसिपी बना सकते हैं दोस्तों। तो एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा ये रेसिपी। बस अब जो यहाँ पे हमने स्टफिंग रेडी की थी ना, ये देखिए स्टफिंग भी देख के मुंह में पानी आ गया ना दोस्तों। इंस्टेंटली है और बहुत ज़बरदस्त है। जब आप खाओगे ये तो एकदम सब ता, सबकी तारीफ़ बटोरेंगे। तो आपका जो रोटी रहेगा उस अकॉर्डिंग आप इसमें मसाला भरिएगा। तो दोस्तों यहाँ पे स्टफिंग मैंने ले लिया है। देखिए एक मैंने पहले ही बना के रखा हुआ है, ये देख सकते हैं आप।
ये देखिए, क्या मस्त डिज़ाइन दिख रहा है ना दोस्तों। तो एक मैंने पहले ही बना के रखा है। अब एक कटोरी में मैंने पानी भर के रखा हुआ है दोस्तों, ताकि ये अच्छे से चारों तरफ़ आप इसको ऐसे करके लगा दीजिएगा, ताकि ये अच्छे से चिपक जाए और ऑयल में जब हम इसको फ्राई करेंगे तो ये फूटेगा नहीं। नहीं तो फूटने से क्या हो जाएगी, सारी रेसिपी में ऑयल आ जाएगी और पूरा मेहनत हमारा बर्बाद हो जाएगा। ये देखिए, इस तरह से हम लॉक कर देंगे ना तो ये फ्राई करते समय नहीं खुलेगा दोस्तों। तो बस अब हल्के हाथों से हम इसको निकालेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, कितना मस्त डिज़ाइन दिख रहा है, एकदम फ्लावर टाइप का। हल्के हल्के हाथों से हम इसको हाथों पे उठा लेते हैं दोस्तों, क्योंकि अंदर थोड़ा सा गहरा टाइप का है तो इसको हम चिपका नहीं सकते। ये देखिए दोस्तों, दोनों तरफ़ बस ऐसे ही निखर के डिज़ाइन आया है दोस्तों। तो एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, गेस्ट आएँगे तब भी आप ये रेसिपी सर्व कर सकते हो, बहुत ही लाजवाब लगेगी। अब क्योंकि हमने पानी लगाया था ना तो इसको अच्छी तरह से हम चिपका देते हैं ताकि ये खुलेगा नहीं दोस्तों, लॉक कर देते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, अच्छी तरह से ये लॉक हो गया है। अब थोड़ा सा हम चुटकी से ऐसे करके, जैसे आप गुजिया बनाते हो ना दोस्तों, ऐसे रख सकते हो, लेकिन मैं थोड़ा सा डिज़ाइन अच्छा लुक आएगा ना, इस तरह हाथों से चुटकी से मैं ऐसे करके कर दे रही हूँ। ये देखिए दोस्तों, इस तरह से करने से इसका परफेक्ट क्या मस्त डिज़ाइन आया है दोस्तों। एक तो साबुनदानी से ये देखिए। तो बस इस तरह से मैं सारे अपने रेडी कर लेती हूँ। उसके बाद बस करना कुछ नहीं है, इसको हम फ्राई कर देंगे। ये देखिए दोस्तों, बढ़िया है ना दोस्तों। तो ये देखिए दोस्तों, सारी डिजाइन वाली गुजिया बनके रेडी हो गई है। अब हम किचन की ओर चलते हैं, इन्हें क्रिस्पी क्रिस्पी करके फ्राई करेंगे। देखिए ये देखने में कितने प्यारे लग रहे हैं, मैं नज़दीक से आपको दिखा देती हूँ इसका डिज़ाइन। एक बार आप इस ट्रिक से इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको मज़ा आ जाएगा इस तरह से बना के ये खाने में। इसका स्टफिंग भी बहुत लाजवाब है दोस्तों। तो चलिए चलते हैं किचन की ओर। तो ऑयल मैंने पहले ही हीट होने के लिए दे दिया था, ऑयल गर्म हो गया है। फुल फ्लेम पे, गैस के फुल फ्लेम पे ऑयल गर्म हुआ है। और जब हम इस रेसिपी को छानेंगे, फ्राई करेंगे, तब हम गैस का फ्लेम एकदम कम कर देंगे, नहीं तो ये ऑयल गर्म है, अगर तेज़ आंच पे डालेंगे तो ये क्या होगा, अंदर से एकदम कच्चा रह जाएगा, क्रिस्पी नहीं होगा। इसीलिए गैस का फ्लेम आप कम कर दीजिएगा, ताकि मैदा है ना, ताकि अंदर तक ये क्रिस्पी हो जाए और पक जाए अच्छी तरह। तो गैस का फ्लेम मैंने कम कर दिया है दोस्तों। एक बैच में थोड़ा थोड़ा करके तले, गैस का फ्लेम कम है और इसको अच्छी तरह से झांझ की सहायता से एक तरह अच्छे तरह पकने देंगे। फिर झांझ की सहायता से उलट पुलट करके हम इसको अच्छी तरह से क्रिस्पी होने तक छान लेते हैं, फ्राई कर लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, कितना क्रिस्पी और करारे करके नज़दीक से देखिए क्या डिजाइन निकल के आया है दोस्तों। बस इसको ऐसे ही करके उलट पुलट करके मैंने फ्राई कर लिया है, क्रिस्पी हो गया है। देखने में इसका लुक देख सकते हो। थोड़ा थोड़ा करके एक बैच में मैं इसको तल रही हूँ दोस्तों।
तो ये लीजिए दोस्तों, आपकी ये रेसिपी ठंडी स्पेशल बन के रेडी हो गई है। देखने में देखिए बहुत क्रिस्पी और करारे है दोस्तों, इसका डिज़ाइन देखिए कितना प्यारा है। इसको आप किसी भी चटनी के साथ खा सकते हो या इसको टिफ़िन में भी ले जा सकते हो दोस्तों। जब मन इसका लुत्फ़ उठा सकते हो, कोई ज़्यादा मेहनत की आवश्यकता नहीं है। सारे में आप देखिए कितना प्यारा डिज़ाइन आया है दोस्तों। तो एक बार आप इस ट्रिक से इसको ज़रूर बनाइएगा और मुझे कमेंट बॉक्स पे लिखिएगा कि ये रेसिपी कैसी थी, इसका टेस्ट कैसा था। और दोस्तों, अगर ये वीडियो, ये ट्रिक अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। हो सके तो इस चैनल को राजेश्वरी फ़ूड प्रिया art को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो जब तक ऐसी प्यारी रेसिपी से मिलती हूँ, तब तक आप खुश रहिए, आबाद रहिए, मुस्कुराते रहिए। फ़िलहाल मैं जा रही हूँ अपना फेवरेट कार्टून देखते हुए इसे केचप के साथ और अदरक वाली जिंजर चाय के साथ एंजॉय करने के लिए दोस्तों। Bye bye, take care.